हलो फ्रेंद्स वेल्कम बैग आज हम बनाने वाले हैं सिरफ तीन इंग्रीडियंट का यूज करके स्लाइम तो अचलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए फैविक कोल यहां पर हमारा सेकिंड इंग्रीडियंट है लेंड सॉल्यूशन यह मैं इस ब्रांड का रेनू ब्रांड का यूज कर रही हूँ sodium borate यह इंग्रीडियंट उसमें प्रेजेंट होना चाहिए आप किसी भी ब्रैंड का लेंज सॉलीशन यूज करते हैं इवन आप ओल्ड आई ड्रॉप्स भी यूज कर सकते हैं यूज करना है यहां पर आपको ध्यान रखनी है हमें बेकिंग सोडा यूज करना है जो नॉर्मल खाने का सोडा होता है वह नहीं है पर कैमल के पोस्टर कलर यूज कर रही हूं कलर ऑप्शनल है अगर आपको कलर आड करना है तो कलर साहिए अदर्वाइस यू किप इट आज एक बाउल मिक्सिंग के लिए एक बाउल और एक स्पून मिक्सिंग के लिए तो चलिया स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं इसके अंदर लोंगी अल्मोस्ट तीन बड़े शमच ग्लू यानि की फैविकॉल आप जितना फैविकॉल लेंगे आपकी स्लाइम उतनी ही बनेगी तो यह अल्मोस्ट एक चोथाई कप है अब इसमें मुझे आड कना है 1 4th teaspoon baking soda यह इतना मैं इसमें आड कर रहे हूँ मैंने हाँ पे आड किया है रड कलर इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से देखे कितना ब्यूटिफुल कलर आ रहा है हमारी स्लाइम का इस मिक्षर का और अब हमें अपना लास्ट और स्टार इंग्रेडियन्ट आड करना है यह आट इस लेंग सॉलूशन इसको आप थोड़ा थोड़ा करके आड करें जब तक कि आपकी डिजायड कंसिस्टेंसी आपको एचीव नहीं हो जाती डिजायड कंसिस्टेंसी आपको नहीं मिल जाती तब तक आप इसको थोड़ा थोड़ा करके आड करें देखें यहां पर थोड़ा एड किया है और मिक्स करती हो अब जब तक यह पूरा मिक्षर साथ में इकटा नहीं होने लगे तब तक हम उसे लेंग सॉलूशन को थोड़ा थोड़ा करके आड करेंगे थोड़ा और आड करते हैं देखें यह बाउल पेसे पूरा मिक्षर अपने आप निकल रहा है और यह एक साथ आगया है अब हमें और आड करने की नीद नहीं है इस मूमेंट पे आप अपने हाथ का यूज़ कर सकते हैं इसको ऐसे दो पाच मिनट तक कीजिए इसको पूरा यक साथ आगया इसको रखने के लिए आप एर्टाइट कंटेनर का यूज करेंगे तो यह ड्राइ नहीं हो कर जल्दी let me know in the comment section below कि आपने अगर यह ट्राइ किया तो ऐसा रहा और इस चानल को subscribe कीजिए, like कीजिए, मिलते हैं नेक्स ताम, till then good bye